Hi guys, good morning, this is Shakti from Conceptual. तो गाइस एक ट्रेडर है जिन्होंने बताया कि उनको नुकसान हो रहा है। हालांकि इनका बोलना ये है कि पंद्रह ट्रेड इनके गलत चले गए, पंद्रह ट्रेड में इनको नुकसान हुआ, तीस ट्रेड इनके सही गए, फिर भी ये ढाई पौने तीन लाख रुपए के नुकसान में है। तो गाइस आइए फटाफट से देखते हैं क्या इनकी स्टोरी। यहाँ पे देखिए इन्होंने स्क्रीनशॉट भी अपना शेयर किया है जहाँ पे ये दिखा रहा है कि इनको जो नुकसान हुए हैं कम हुए हैं, पर प्रॉफिट काफ़ी ज़्यादा, मतलब डबल। पंद्रह बार इनको नुकसान हुआ, तीस बार इनको प्रॉफिट हुआ, फिर भी इनका पी एंड एल जो है वो नुकसान दिखा रहा है दो लाख छियासठ हज़ार रुपये का। तो गाइस ऐसा क्यों है? देखिए ये तब होता है जब ट्रेडर, यहाँ पे देखिए आपको यहीं से इनकी स्टोरी समझ आ जाएगी। ये तब होता है जब हम छोटा सा प्रॉफिट लेके बाहर चले जाते हैं। एक बार प्रॉफिट होगा, दो बार प्रॉफिट होगा, दस बार प्रॉफिट होगा, बीस बार होगा, तीस बार होगा, पर जब नुकसान होगा इतना बड़ा हो जाएगा कि एक ही झटके में सारा प्रॉफिट लेके चला जाता है, जैसा कि यहाँ पे हमें देखने को मिल रहा है। नुकसान कितने हैं ये सिर्फ और सिर्फ फर्स्ट पेज है जिन्होंने शेयर किया हमारे साथ। यहीं से पिक्चर क्लियर हो रही है कि इनको जो नुकसान हो रहे हैं वो कम हो रहे हैं, प्रॉफिट ज़्यादा हो रहे हैं, पर प्रॉफिट छोटे हो रहे हैं। अगर आप इनके टोटल ट्रेड्स देखोगे, यहाँ पे शायद आठ दस ट्रेड्स हैं, उसमें से दो तीन चार पाँच छः सात सात ट्रेड हैं प्रॉफिटेबल। सिर्फ तीन ट्रेड ऐसे हैं जहाँ पे इनको नुकसान हुआ है, पर जो नुकसान हो गया बहुत ही बड़ा, एक ही ट्रेड के अंदर एक लाख तिरासी हज़ार रुपये का नुकसान, जो यहाँ पे इनका पांचवा ट्रेड नजर आ रहा है। बाकी सारे ट्रेड्स इनके देखोगे आप, शुरुआत के ट्रेड्स अच्छे हैं, बाद के ट्रेड जो है वहाँ पे भी कहीं पे आठ हज़ार का प्रॉफिट, नौ हज़ार का प्रॉफिट, पाँच हज़ार का प्रॉफिट, पर प्रॉफिट बहुत छोटे हैं। यही दिक्कत होती है ट्रेडर्स के साथ, उनको एनालिसिस तो करने आते हैं, उनको स्ट्रेटेजी भी यूज़ करनी आती है, उनको सब कुछ पता है, उनको ये पता है चार्ट कैसे देखना है, उनको ये पता है एंट्री कैसे लेनी है, पर उनको एग्जिट करना नहीं आता। वो एग्जिट बहुत जल्दी कर जाते हैं। उनको एग्जिट के लेवल्स भी पता है अपने कि एक चीज़ सौ पे खरीदी उसका एग्जिट बनता है दो सौ में, उनको पता है यहाँ पे हमें एग्जिट करना है, पर वहाँ तक वो पहुँच ही नहीं पाते, वहाँ तक वेट ही नहीं कर पाते, क्योंकि उनका अपनी इमोशंस पे कंट्रोल नहीं होता। तो गाइस ये बहुत बढ़िया एग्जांपल है जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता था, जहाँ पे ये चीज़ क्लियरली प्रूव होती है कि आपकी स्ट्रेटेजी से ज़्यादा आपको जो प्रॉफिट बना के देगी वो देगी आपकी साइकोलॉजी, वो देगा इमोशंस पे कंट्रोल। प्रॉफिट तो निकल आते हैं, बहुत सारे ऐसे ट्रेडर्स हैं जो लगातार प्रॉफिट बना सकते हैं मार्केट से, पर वो जल्दी एग्जिट कर जाते हैं। उनके पास स्ट्रेटेजी भी है, उनको पता है कहाँ पे एंट्री करनी है, कहाँ पे एग्जिट करना है, पर एग्जिट के लिए वो वेट ही नहीं कर पाते। और जहाँ पे उनको पता है कि अब लेवल आ चुके हैं, ट्रेड मेरे अगेंस्ट जा रहा है, अब मुझे यहाँ पे एग्जिट करना होगा, ये मेरा स्टॉप लॉस का पॉइंट है, वहाँ पे भी वो एग्जिट नहीं करते, एज्यूमिंग कि कोई बात नहीं, कुछ देर में मार्केट पलट जाएगी और उनको प्रॉफिट हो जाएगा, जैसे कि इन्होंने किया। यहाँ पे ये बता भी रहे हैं लास्ट एक्सपायरी पे मार्केट में ये एक्सपेक्ट कर रहे थे कि एक पुल बैक आएगा, पर वो हुआ ही नहीं।
और इनका जो ट्रेड था वो नुकसान में चला गया और वो नुकसान बड़े नुकसान में कन्वर्ट हो गया, क्योंकि थर्सडे एक्सपायरी में क्या होता है, जितनी भी ऑप्शंस जो आउट ऑफ द मनी हो जाती हैं वो ज़ीरो हो जाती हैं। ट्रेडर्स वहाँ पे वेट ही करते रहते हैं कि अभी कुछ देर में या out of the money at the money तक पहुँचेगी या फिर इन द मनी बन जाएगी और उनको प्रॉफिट हो जाएगा, पर वो प्रॉफिट नहीं हो पाता। और अगर हो भी जाएगा तो यार देखो, मैंने ये भी देखा है जो लोग इस तरह के ट्रेड्स करते हैं जहाँ पे वो लॉस में बैठे रहते हैं, वो प्रॉफिट फिर भी नहीं बना पाएंगे अगर ट्रेड प्रॉफिटेबल हो जाए। एक चीज़ अगर आपने दो सौ रुपये में खरीदी, उसका भाव नीचे आ गया, अब आप एक सौ साठ के भाव पे एग्जिट नहीं कर रहे, अपना स्टॉप लॉस लगा के आप वेट कर रहे हो, सौ आ गया, पचास आ गया, पच्चीस आ गया, हो सकता है कुछ देर में वापस मार्केट आपके हिसाब से चलने लगे, पर आप वहाँ पे तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ तक वेट नहीं कर पाओगे क्योंकि आपकी टेंडेंसी गलत है। आप लॉस में बैठे रहते हो, आप प्रॉफिट में नहीं बैठ पाओगे। वहाँ पे आप जैसे ही कॉस्ट तक पहुंचोगे एग्जिट कर जाओगे दो सौ के भाव पे जहाँ पे आपने एंट्री की थी, वहाँ पे आपको तसल्ली मिल जाएगी, चल यार ठीक है, नो प्रॉफिट नो लॉस पे एग्जिट कर गया, एटलीस्ट नुकसान तो नहीं हुआ आज मार्केट में। पर वही ट्रेड जो है फिर जैकपॉट में कन्वर्ट हो जाता है। वही चीज़ आप देखोगे कुछ देर के बाद पाँच सौ तक ट्रेड करने लग जाएगी, सात सौ तक करने लग जाएगी, और आपको लगेगा यार जहाँ पे चार पाँच लाख रुपए बना सकते थे, आज मैंने बिल्कुल कॉस्ट टू कॉस्ट एग्जिट कर लिया। तो गाइस इसीलिए ज़्यादा जो इंपॉर्टेंट है वो है साइकोलॉजी, वो है माइंडसेट, ना कि स्ट्रेटेजी। स्ट्रेटेजी में तो हर कोई काम कर लेता है, हज़ारों स्ट्रेटेजीज हैं और बिलीव मी सभी स्ट्रेटेजीज काम करती हैं। कोई सिंपल और इजी ट्रिक भी यूज़ करोगे वो भी काम करेगी, उसके भी रिजल्ट्स बहुत पॉजिटिव होते हैं, पर आपको वहाँ पे उसको फॉलो करना आना चाहिए। फॉलो कैसे कर पाओगे? जब आप बिलीव करोगे अपनी स्ट्रेटेजी पे कि वो काम करती है कि नहीं करती। पेपर ट्रेडिंग से स्टार्ट करो, देखो उसको सौ बार, डेढ़ सौ बार, दो सौ बार उस पर ट्रेड्स लो, उसका रिजल्ट देखो कि रिजल्ट क्या है, कितना परसेंटेज ऐसा है जो वो सही जाती है। अगर वो साठ या पचास परसेंट भी बोलूँगा, अगर पचास परसेंट भी आपकी स्ट्रेटेजी ठीक है तो भी आप पैसा बना सकते हो अगर आप रिस्क एंड रिवॉर्ड में खेलो। रिस्क एंड रिवॉर्ड मतलब जहाँ पे नुकसान हो रहा है छोटे से नुकसान में एग्जिट, जहाँ पे प्रॉफिट हो रहा है आप बने हुए प्रॉफिट के अंदर, और वहाँ पे आप जैकपॉट ट्रेड्स ले रहे हो। नुकसान दस, बीस, तीस पॉइंट, चालीस पॉइंट, प्रॉफिट सौ पॉइंट, डेढ़ सौ पॉइंट, दो सौ पॉइंट, ये होता है रिस्क एंड रिवॉर्ड। इस तरीके से आप पचास परसेंट वाली स्ट्रेटेजी में भी पैसा बना लोगे। तो स्ट्रेटेजी के पीछे नहीं भागना, जो चीज़ पे काम करना है वो है आपका माइंडसेट, वो है आपकी साइकोलॉजी।
तो गाइज क्या आपके साथ भी ऐसा हुआ है पास्ट में या फिर इनिशियली कि आप छोटे प्रॉफिट लेके एग्जिट करते थे और लॉसेस बढ़े, या फिर कितने लोगों के साथ अभी भी ये चीज़ होती है? Please tell me.